हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स Bankelal Aur Kabada. संजय गुप्ता पेश करते हैं हास्य सम्राट बांकेलाल का हास्य कॉमिक Bankelal Aur Kabada. हास्य सलाहकार संजय गुप्ता, विवेक मोहन, चित्रांकन बेदी, सहयोग अमित, अनूप, गौरव, श्रीकांत, राजकुमार, लेखक तरुण कुमार वाई, संपादक मनीष गुप्ता। छत्तीसगढ़ की रानी रूप कंवर से विवाह के पश्चात राजा बनने के लोभ ने बांकेलाल को एक आज्ञाकारी पति तो बना दिया, किंतु राजा नहीं। अपनी डायन पत्नी से परेशान बांकेलाल बेचारा बहुत दुखी और विवश है, क्योंकि उसकी जान भी डायन दुष्यंती की मुट्ठी में कैद है। डायन को छत्तीस दांतों के जिस जबड़े की तलाश थी वो भी बांकेलाल का ही निकला, जिसे प्राप्त करके अब उसे कुछ अतिरिक्त राक्षसी शक्तियां भी प्राप्त हो गई हैं। महामंत्री चमचा सिंह व सेनापति ठहाका सिंह रानी को तब तक मारने नहीं देंगे जब तक डायन रानी रूप कंवर का शरीर छोड़ नहीं देती, क्योंकि अगर बांकेलाल ने ऐसा किया तो डायन के साथ साथ उनकी निर्दोष रानी रूप कंवर भी मारी जाएगी। बेचारा बांकेलाल अब क्या करेगा, क्योंकि अब तो वो हो चुका है ददबोड़ा भी। बांकेलाल जी, मैं आपके लिए बादाम और दूध लाया हूँ, और मैं साबुत अखरोट। ही ही। दूध तो मैंने बचपन में ही पीना छोड़ दिया था सेनापति, और मेवा मैं नहीं खा सकता क्योंकि मेरे दांत नहीं है, मैं दांत बोड़ा हो चुका हूँ। सेनापति महामंत्री, अगर तुम मुझे डायन को मार लेने देते तो आज मेरे दांत सही सलामत मुंह के अंदर होते। मैं मजबूर था बांकेलाल जी, मैं भी। अगर उस दुष्टा डायन को मारेंगे तो रानी रूप कंवर भी मरेंगी। मैं उनकी मृत्यु की भी कल्पना नहीं कर सकता। मैं भी। लेकिन घबराओ नहीं बांकेलाल, उधर देखो, ये दंत विशेषज्ञ है, इसका नाम मंदबुद्धि है। मैंने इसे पहाड़पुरी से बुलाया है ताकि ये आपको नए दांत लगा दे। हम्म, नए यानी नकली दांत? ही ही, मुंह खोलो, जबड़े का नाप लेना है। ही, ही। अब मैं बांकेलाल मैं हूँ। ओ तो फिर तुम मुंह खोलो, इस जबड़े में तो बैल के दांत ही लगेंगे। चिंता मत करो, मैं ठोक दूंगा। बांकेलाल मुंह खुला ही रखना, भले ही मक्खी घुस जाए। हम्म, हम्म। अब ये क्या कर रहा है, दांत लगा रहा है या नाल? बोलना नहीं, बोलना नहीं, कील गलत जगह ठुक गई तो बाद में दांत ठीक से जुगाली नहीं करेंगे, फिर मुझे दोष दोगे। बिल्कुल चुप रहो। ओ ठाक, बस हो गया, मेरा निशाना सटीक है, एक बार में ही काम हो जाता है। <laughs> जल्दी काम हो गया, बांकेलाल को पलंग पर लिटा दो। सेनापति जी, कृपया मेरा पारिश्रमिक मुझे दे दें ताकि मैं यहाँ से चलता बनूं। <laughs> ओ हाँ हाँ, क्यों नहीं, ये लो पचास स्वर्ण मुद्राएं। और हाँ, मेरे जाने से पहले बांकेलाल को आईने में अपनी शक्ल मत देखने देना, आखिर मैं भी बाल बच्चेदार हूँ। अच्छा तो अप्पा चलते हैं। <laughs> बांकेलाल जी, अब आप अखरोट बादाम तो क्या गन्ना भी खा सकते हैं। <laughs> वाह क्या दांत हैं, डायन दुष्यंती के साथ अब आपकी जोड़ी खूब जमेगी। पर पर मुझे भी तो दिखाओ कि नए दांत मुझ पर कैसे लग रहे हैं। दंत विशेषज्ञ चला गया है, इन्हें आईना दिखा दो महामंत्री। आईना देखते ही बांकेलाल चीख पड़ा, अ, ये ये क्या, ये कैसे दांत है? उसका भगत दंत विशेषज्ञ को पकड़ो, मैं बांकेलाल से बैल लाल हो गया हूँ। अब तो जो भी है, जब तक आपको असली दांत नहीं मिल जाते इनसे ही गुजारा करना पड़ेगा बांकेलाल जी।
मरता क्या ना करता, यह सब उसी दुष्टा दुष्यंती के कारण हुआ जिसने मेरी जान अपनी मुट्ठी में कैद करके मुझे अपना गुलाम बनने पर विवश कर दिया है। मैं भी उस दुष्टा को ऐसा सबक सिखाऊँगा कि उसे पानी पूछने वाला भी कोई ना होगा। कुछ सोचते सोचते बांकेलाल का चेहरा एकाएक ही चमक उठा। ओह, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। वो मारा पापड़ वाले को। बांकेलाल उठकर तेजी के साथ एक ओर को चल दिया। मेरी जान मेरी पत्नी डायन दुष्यंती की मुट्ठी में है, यानी मुझे तो कोई मार ही नहीं सकता। अब अपनी इसी विशेषता का लाभ उठाकर मैं छत्तीसगढ़ की प्रजा में अपनी लोकप्रियता इतनी फैला दूँगा कि प्रजा मुझे ही राजा मान लेगी। बांकेलाल राज दरबार में पहुँचा। अरे स्वामी, आइए, अपना चरणासन ग्रहण कीजिए। <laughs> जग हसाई से बचने के लिए मुझे फिलहाल अपना मुंह बंद ही रखना पड़ेगा। बोलना भी पड़ा तो ध्यान रखना होगा कि मुंह ज़्यादा ना खुले, वरना दांतों की पोल खुल जाएगी। तभी महारानी, हमारा क्या होगा? हमें डाकू संग्राम सिंह से कौन बचाएगा? इसका उपाय तो बहुत सरल है। डाकुओं को क्या चाहिए? धन। अगर धन तुम्हारे घरों में रहेगा तो डाकू उसे लूटने तुम्हारे घरों पर धावा ज़रूर बोलेंगे, तब धन भी जाएगा और जान भी। <laughs> तो फिर सीधा सा उपाय है, सब लोग अपना सारा धन राजकोष में जमा करा दें ताकि डाकुओं से कम से कम तुम सब लोगों की जान तो बच सके। <laughs> और अगर मेरे इस फैसले से किसी को भी कोई ऐतराज है तो वो दहाड़ू के पास आ जाए। दुष्टा, तुझे और तेरे दहाड़ू का सबक मैं सिखाऊंगा। कर, किसकी हिम्मत है? रानी के फैसले से प्रजा में असंतोष और भय की लहर फैल लहर फैल गई। सारा धन राजकोष में जमा करा दिया तो हमारी आवश्यकता कैसे पूरी होंगी? यहाँ अब रामराज नहीं, रानी की मनमानी चलेगी। और तभी, ओह, ये तो डाकू संग्राम सिंह की चुटिया है। <laughs> हे हे, जल्द ही अपने धन की पोटलियां मेरी चुटिया से बांध दो, वरना मेरे आदमी इसे तुम्हारी गर्दन पर कस देंगे। बेचारे लोग क्या करते, इन डाकुओं से हमारी रक्षा करने कोई भी नहीं आएगा। जान बचानी है तो धन डाकुओं को सौंप दो। शाबाश, जल्दी करो। देखा टपका सिंह, आज भी हम कामयाब हो गए। ऋषि असत्याचार ने झूठ नहीं कहा था कि हम जब भी अपने बालों में लंबी चुटिया बांध कर डाका डालेंगे तो सफलता हमारे कदम चूमेगी। नाम से ही जाहिर है सरदार कि ऋषि असत्याचार झूठ बोल ही नहीं सकते। लेकिन अरे, ये तलवार फेंक कर मेरी चुटिया किसने काट दी? मैं उसे गंजा कर दूंगा। तो फिर बड़ा आगे शैतान डाकू संग्राम सिंह, क्योंकि अभी तो मैंने सिर्फ तेरी चुटिया काटी है, गर्दन काटना तो बाकी है। <laughs> लगाम धीरे खींच बांकेलाल, मेरे मुंह में दर्द हो रहा है। बांकेलाल जी, महाराज बांकेलाल जी, ये तो स्वयं महाराज बांकेलाल जी हैं, हमारे महल जमाई। जबकि संग्राम सिंह क्रोध से कांपता चीख पड़ा, बांकेलाल, चुटिया तो तेरी भी है, तूने मेरी चुटिया काटी है, मैं भी तेरी चुटिया काटूंगा और फिर गर्दन पकड़ लो इसे। <laughs> हाँ हाँ आ जाओ, डरता कौन है? डाकू एक साथ बांकेलाल पर झपट पड़े। तुम भी क्या याद करोगे कि किसी बांकेलाल से पाला पड़ा था। <laughs> डाकू संग्राम सिंह ने बाकेलाल को अपने साथियों से उलझा देखकर पीछे से आकर उसकी गर्दन अपनी चुटिया में जकड़ ली। <laughs> मैं हमेशा पीठ की तरफ़ से वार करता हूँ, क्योंकि इसमें एक तो दुश्मन की तलवार से अपनी छाती बची रहती है, दूसरे शत्रु को ढेर करने में भी देर नहीं लगती। <laughs> दबा दबा और दबा, मैं चीज़ बड़ी हूँ, मस्त मस्त। <laughs> क्यों साथियों, यह मर गया या नहीं? <laughs> अभी नहीं मरा सरदार, ये तो मुस्कुरा रहा है। क्या मुस्कुरा रहा है? अब देखो, मैंने इसकी गर्दन थोड़ी और जोरों की जकड़ दी है, मर गया ना? नहीं सरदार, अब तो ये हंस रहा है। <laughs> क्या अभी भी हंस रहा है? <laughs> अब देखो, एक बार मैंने इतनी ताकत लगाकर एक सांड का गला दबाया था तो उसकी आँखें भी बाहर आ गई थी। जल्दी बताओ, इसका क्या बाहर आ रहा है? कुछ नहीं सरदार, ये तो अभी भी हंस रहा है। क्या? तो कम बख्तो खड़े खड़े इसका मुँह क्यों देख रहे हो? अपनी तलवार उसके पेट में घुसेड़ दो। <laughs> कुप कुप कुप। अब इसको, अब इसकी हँसी बंद हो जाएगी। सरदार, ये तो अभी भी हंस रहा है। <laughs> अब इसकी हँसी ज़रूर बंद हो जाएगी जब मैं इसकी गर्दन में फंदा कस के इसे घोड़े से खींचूँगा। भाग दौड़े, भाग घोड़े। <laughs> खींच खींच, अपनी हर तमन्ना पूरी कर ले डाकू संग्राम सिंह। जल्दी देखो, अब तो ये ज़रूर मर गया होगा। <laughs> सरदार, ये तो अभी भी हंस रहा है। बस बहुत हो गया तमाशा। डाकू संग्राम सिंह, तूने मुझे मारने की अपनी सारी कोशिशें कर ली, अब बारी मेरी है। <laughs> आ! बाकेलाल ने अपने पेट में घुपी तलवारें निकाल ली और ई खच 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 ई ई ई। बाकेलाल उछल कर घोड़े पर सवार हो गया और चल मेरे घोड़े भाग। संग्राम सिंह, मेरी गर्दन छोड़ दे। <laughs> टिकट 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 टिकट, नहीं छोड़ूँगा। छोड़ दे संग्राम सिंह, देख जिद मत कर। नहीं छड्डंगा बाकीलाल, जब तक तू मर नहीं जाता तब तक नहीं छोड़ूँगा। अबे छोड़ दे बेवकूफ़ की औलाद, अगर तूने नहीं छोड़ी तो पूरा शरीर छिल जाएगा। घोड़े का सोचना ठीक निकला। अब इसके मुँह से कोई आवाज़ नहीं निकल रही। रगड़ गया ना पूरा, भगवान इसकी आत्मा को शांति दे। बाकेलाल ने संग्राम सिंह को हिला डुला कर देखा और बोला, साथियों, ये मर चुका है। भगवान ने बेचारे संग्राम सिंह को डाकू तो बना दिया, पर अकल मेरे से भी कम दी। डाकू संग्राम सिंह का खतरा हमेशा हमेशा के लिए टल चुका है। अपनी अपनी धन की पोटलियाँ इसकी चुटिया से वापस खोल लो। दूसरे ही पल, बोलो महाराज बाकेलाल की। अरे रे, ये क्या करते हो? मैं गिर गया तो मर जाऊँगा। जय। बाकेलाल वहाँ से विदा हुआ। रोजाना योजना सफल होती लग रही है, क्योंकि लोगों पर धाक जमाने का मेरा प्रयास सफल हुआ है। <laughs> महाराज बाकेलाल जी जिंदाबाद। तभी ओह, सब लोगों ने अपने धन की पोटलियाँ तैयार कर ली हैं। लाओ, इससे पहले कि डाकू संग्राम सिंह आए और तुम्हें मारकर ये धन तुमसे छीन ले जाए, ये पोटलियाँ मेरे सैनिकों को सौंप दो। महामंत्री जी, आप हमारी धन की पोटलियों को नहीं, डाकू संग्राम सिंह और उसके पापियों को यहाँ से ले जाओ। सॉरी, साथियों को यहाँ से ले जाओ। क्या इन्हें किसने मारा? हमारे महाराज बाकेलाल जी ने। ओ बाकेलाल, बाकेलाल भी लोकप्रियता अब बाकेलाल की लोकप्रियता अब शिखर चूमने वाली थी।
है कोई और माई का लाल जो छत्तीसगढ़ के महान योद्धा घोड़ू पहलवान को दंगल में हरा सके? अगर मैं इस घोड़ू पहलवान को हरा दूँ तो यहाँ मौजूद हज़ारों दर्शक भी मेरे प्रशंसक बन जाएँगे। मनी मन ये निश्चय करके बाकेलाल अखाड़े में कूद पड़ा। घोड़ू पहलवान, तुझे पछाड़ेगा बाकेलाल। अरे, ये तो महाराज बाकेलाल हैं। हे हे हे, महाराज, आपकी ताजी ताजी शादी हुई है, क्यों रानी जी को विधवा बनाना चाहते हैं? मुझे दंगल से पहले ज़रा एक नज़र विभिन्न राज्यों से आए इन सूरमा पहलवानों की ओर भी देख लीजिए। इनमें मैंने एक एक दुलत्ती में ही चित्त किया है। घोड़ू पहलवान, तो फिर दिखा अपनी ताकत। इस वक्त तुम मेरे लिए महाराज नहीं, सिर्फ़ एक प्रतिद्वंदी हो, इसलिए मैं तुम्हें तुम्हारा नाम लेकर पुकारूँगा। धाड़! महाराज को घोड़ू पहलवान से नहीं उलझना चाहिए था। इसका गुरु एक घोड़ा है जिससे इसने दुलत्तियाँ मारना सीखा है। ये दुलत्तियाँ मार मार कर महाराज की लंगोटी ढीली कर देगा। अरे, ये तो मेरी दुलत्ती खाकर भी खड़ा हो रहा है। धाड़! <laughs> ये तो दूसरी भी पचा गया। चोट तो मुझे भी लगती है, लेकिन अपनी बहादुरी दिखाने के लिए पीड़ा का प्रदर्शन नहीं कर सकता। खैर, तीसरी नहीं पचा पाएगा। धाड़! इस पर दुलत्तियों का असर नहीं हो रहा है। कोई बात नहीं, मैं इसे धोबी पाट दे देकर ढो डालूँगा। <laughs> धाड़ धाड़! आए, ये तो अभी भी होश में है। <laughs> कोई बात नहीं, इस बार इसकी हड्डियों का चूरा बन जाएगा। <laughs> मैं इस पहलवान को अपनी ताकत दिखाने का पूरा मौका दे रहा हूँ। <laughs> वाह! <laughs> मैं मुगदर मारकर इसका सिर तोड़ दूँगा। फड़ाक! महाराज गए, महारानी विधवा हो गई। ये तो अभी भी खड़ा है, इसकी टांगें तोड़ देता हूँ। थाक! <laughs> घोड़ू पहलवान, ये किसी बगुले की नहीं, बाके लाल की टांगें हैं। तूने बहुत सारे वार कर लिए, अब तू मेरे शक्तिशाली मुक्के का वार पचा पाएगा या नहीं, ये सबको दिखाने का वक्त आ गया है। नहीं, मुझे तेरा मुक्का नहीं खाना। भाग बेटा घोड़ू पहलवान, वरना ये तेरी नाक में नकेल डाल देगा। भागता कहाँ है घोड़ू पहलवान, रुक जा, मैं धीरे मारूँगा। लानत है इस पर, कमबख्त ने घोड़ों का नाम बदनाम कर दिया। विजयी बाकेलाल की जय जयकार से आकाश गूंज उठा। महाराज बाकेलाल जिंदाबाद, महाराज बाकेलाल की जय। हमारा राजा कैसा हो, बाकेलाल जैसा हो। वाह, योजना निश्चित रूप से सफल हो रही है। मेरी धाक इन पर जम रही है। अरे, ये तो बाकेलाल है, लोग इसकी जय जयकार क्यों कर रहे हैं? आखिर महामंत्री ने कारण पता लगाया और महामंत्री चमचा सिंह से वह समाचार पाकर डायन रानी चौंक पड़ी। ओह, स्वामी की जय जयकार होने लगेगी तो फिर मुझे कौन पूछेगा? जय जयकार स्वामी की नहीं बल्कि मेरी और मेरी ताकत की होनी चाहिए। मेरे लिए क्या हुक्म है महारानी जी? आप कहें तो अब भी आपके चरण धो धोकर पी सकता हूँ। आप बाकेलाल जी को तलाक देकर तो देखिए।
अब तो मेरा स्वामी से तलाक तभी होगा महामंत्री, जब इनकी ज़िंदगी उन्हें तलाक दे देगी। तब तक तो मैं प्रतीक्षा करनी होगी। लेकिन इसका ये अर्थ भी नहीं कि मैं स्वामी व प्रजा को अपने सिर पर चढ़ने दूँगी। अब तुम जाओ, अप्पा इंतज़ार करांगे। अब मैं वो पहले वाली दुष्यंती नहीं रही जिसकी डायन शक्तियाँ छिन चुकी थी। जब से मुझे छत्तीस दांतों का जबड़ा मिल गया है, मुझे मेरी शक्तियाँ भी वापस मिल गई हैं। डायन रानी दुष्यंती एक गुप्त स्थान पर पहुँची और छत्तीस का आंकड़ा, छत्तीस का जबड़ा, प्रजा चढ़ गई सिर, पैदा कर कबाड़ा। अब देखूँगी कि स्वामी इस बला कबाड़ा से प्रजा को कैसे बचाते हैं। ये बला प्रजा के साथ साथ स्वामी की उस इज़्ज़त का भी कबाड़ा कर देगी जो स्वामी ने प्रजा में बनाई है। छत्तीसगढ़ पर और मुसीबतें मंडराने लगी थी। झाड़ू लो, डंडा लो, हाथ से मिलाने वाला पंखा, हाथ से हिलाने वाला पंखा लो, मटका लो, मटकी लो, सुराही लो, कनस्तर लो, टीन टप्पड़ लो, और भी बहुत कुछ लेकर आई है ये बला कबाड़ा। <laughs> जो जीते जागते इंसानों का कबाड़ा कर देती है। मालूम है कैसे? अभी दिखाती हूँ। बचाओ! ये गई तेरी पुरानी बाजुएँ और आ जुड़ी नई बाजुएँ। <laughs> जिन्हें ये बाजुएँ कह रही है, ये ये तो झाड़ू हैं। अब मेरी नई बाजू सड़क की तरफ़ बढ़ रही हैं, शायद सफ़ाई करने के लिए। कबाड़ा को देखकर भगदड़ मच गई थी। भागो भागो, ये तो कोई डायन है। <laughs> ये किया मैंने घुमक्कड़ का जादू, जिसके प्रभाव से ये लोग भागते तो रहेंगे, पर मेरे ही आसपास से होकर, और मैं इनके शरीर से छुआकर इन चीज़ों से करती रहूँगी इनका कबाड़ा। <laughs> मेरी गर्दन मटकी में बदल गई। इस डायन ने मेरी टांगों को अपने जादू के प्रभाव से डंडे बना दिया है। <laughs> कम वक्त ने मेरा कान पंखे में बदल दिया। अब रोज बीवी को झलना पड़ेगा। <laughs> अरे ये क्या, मेरा पेट मटके में बदल गया और इसमें तो पानी भी भरा है। कमाल है, हम भाग भी पूरी ताकत से रहे हैं पर डायन की नज़र से दूर नहीं हो रहे। हम्म, क्योंकि ये घुमक्कड़ का जादू है। लेकिन इससे पहले कि डायन कबाड़ा फिर किसी को दबोच लेती, ठहर जा दुष्टा कबाड़ा, अब बांकेलाल तेरा कबाड़ा करने आ गया है। ले चक मजा निर्दोष लोगों को सताने का। तड़ाक! बांकेलाल, मुझे तेरी ही प्रतीक्षा थी, तेरी छाती कनस्तर में बदल दूँगी। खनाक! लेकिन अरे ये क्या, ये तो उल्टे मेरी छाती ही कनस्तर में बदल गई। वाह, इसका जादू मुझ पर उल्टा असर कर रहा है। <laughs> झाड़ुओं का प्रहार ज़रूर सफल होगा। तड़ाक! आए, इस बार भी मेरी बाजू झाड़ुओं में बदल गई। ये मुझ पर जो भी प्रहार कर रही है उसका उल्टा असर इसी पर हो रहा है। बांकेलाल, अपनी स्वामिनी के आदेश पर प्रजा से तेरा मोह मैं भंग करके ही जाऊँगी। स्वामिनी? कौन है इसकी स्वामिनी? डायन की स्वामिनी डायन ही हो सकती है, तो इसका मतलब इसे दुष्यंती ने भेजा है। और अरे डायन कहाँ गई? हम्म, समझ गया, कबाड़ा ने सारा सामान मुझ पर फेंक मारा था। कबाड़ा का ये ढेर ही तो डायन कबाड़ा है।
कबाड़ा के मरते ही मैं ठीक हो गया। मैं भी, ओए मैं भी मैं भी। ये सारा कमाल तो हमारे नए महाराज बांकेलाल जी का है। दुष्टा कबाड़ा का अंत करके महाराज बांकेलाल जी ने मैं बहुत बड़े संकट से बचा लिया। बोलो महाराज बांकेलाल की जय। <laughs> महामंत्री ने ही वह सूचना भी रानी तक पहुंचाई। क्या कबाड़ा स्वामी के हाथों मारी गई? मुझे तो आपकी चिंता हो रही है, मैं तो कहता हूँ कि फ़ौरन तलाक ले लूँ। चुप रहो महामंत्री। कर अब मैं समझी कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि स्वामी की जान मेरी मुट्ठी में है। इस बात का लाभ उठाकर स्वामी प्रजा पर अपनी धाक जमा रहे हैं। ओए बल्ले बल्ले! और ऐसा होता भी जा रहा है। अगर मैंने शीघ्र ही स्वामी को जान, स्वामी की जान को अपनी मुट्ठी की कैद से स्वतंत्र ना किया तो भले ही राजगद्दी पर मैं ही आसीन रहूँ, पर लोग राजा स्वामी को ही मानने लगेंगे। पर मैं भी बड़ी चंट हूँ, डायन जो हूँ। मैं इसी वक्त स्वामी की जान अपनी कैद से स्वतंत्र करती हूँ। अब आएगा मज़ा। <laughs> जबकि इधर, अरे भागो, दो पैरों पर चलता शेर आ गया। कर बाबूजी नमस्ते, मैं शिकार करने से पहले नमस्ते करता हूँ। दूर हट कमबख्त था। तुमने शेर को लात मारी, बाबूजी नमस्ते। हाँ हाँ आजा, तू क्या बिगाड़ लेगा। और तभी बांकेलाल जी बचो। सेनापति, बेकार ही तुमने इसे रोक दिया, इसे मेरे हाथों मरने दिया होता। आ! वो तो ठीक है बांकेलाल जी, पर जैसे ही मुझे महामंत्री ने बताया कि रानी जी ने आपकी जान आपकी मुट्ठी से स्वतंत्र कर दी है, तो मैं दौड़ा आया। अगर मैं इसे ना रोकता तो यह आपको फाड़ कर खा जाता। क्या? सेनापति की बात के सदमे में बांकेलाल फौरन ही बेहोश होकर गिर पड़ा। ओहो, दुष्टा ने नई चाल चल दी, कब छूटेगा डायन से पीछा। बांकेलाल जी को महल में ले चलो। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स छत्रपति बांकेलाल में। तब तक के लिए धन्यवाद।